दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। शमा परवाने को जलाना सिखाती है, शाम सूरज को ढलना सिखाती है। मुसाफिर को ठोकरों से होती तो हैं तकलीफ़ें, लेकिन ठोकरें ही एक मुसाफिर को चलना सिखाती हैं। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 17 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियो मिलता रहे। अगर इस वीडियो से आपको हेल्प मिलती हो दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मोटिवेट जरूर करें। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करें सभी मित्रों के साथ, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके जितने भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को आखिरी तक देखा करें, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपके आगामी एग्जाम्स के लिए। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आईसीसी यानी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्य कार्यकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नियुक्त किया गया दोस्तों मनु साहनी को, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों 15 जनवरी को मनु साहनी को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का मुख्य कार्यकारी नियुक्त किया गया है, ठीक है। और दोस्तों वह जुलाई 2019 में आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप के बाद डेविड रिचर्डसन से औपचारिक रूप से पदभार ग्रहण करेंगे। और दोस्तों आपको बता दें कि वह सिंगापुर स्पोर्ट्स हब के पूर्व सीईओ और ईएसपीएन स्टार स्पोर्ट्स के प्रबंध निदेशक हैं। तो यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है आईसीसी की यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की, तो इससे रिलेटेड आपको फैक्ट बता देता हूँ। इसकी जो दोस्तों हेडक्वार्टर है आईसीसी को वो दुबई, दुबई यूएई में, और आईसीसी की स्थापना कब हुई थी? 1909 में हुई थी, ठीक है। और इसके जो वर्तमान में चेयरमैन है दोस्तों आईसीसी के वो हैं शशांक मनोहर, इंडियन है ये, शशांक मनोहर जी हैं भारत के ही। और आईसीसी क्या है दोस्तों, ये तो विश्व भर में क्रिकेट की प्रतियोगिताओं को नियंत्रक तथा नियामक एक संस्था है, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, आईसीसी के मुख्य कार्यकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मनु साहनी को नियुक्त किया गया है। और आईसीसी के चेयरमैन कौन है? भारत के शशांक मनोहर जी हैं। आईसीसी के हेडक्वार्टर कहाँ है? यूएई दुबई में। तो इतने आपको फैक्ट ये याद रखने हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस राज्य ने जय किसान ऋण मुक्ति योजना नाम से 50,000 करोड़ रुपए की कृषि ऋण माफी योजना शुरू की है? तो ये की है दोस्तों मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों एमपी के जो सीएम है कमलनाथ जी ने, इन्होंने 15 जनवरी को जय किसान ऋण मुक्ति योजना नाम से 50,000 करोड़ रुपए की कृषि ऋण माफी योजना का शुभारंभ किया है। और दोस्तों राज्य मंत्रिमंडल ने 5 जनवरी को 55 लाख छोटे और सीमांत किसानों के फसली ऋण माफ करने के लिए अपनी मंजूरी दे दी है, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कर्ज माफी के फॉर्म जो 5 फरवरी तक जमा किए जा सकते हैं और किसानों को 22 फरवरी तक इसका लाभ मिलना शुरू हो जाएगा, तो आप याद रखिएगा। और एमपी की बात करें तो कैपिटल है भोपाल और वर्तमान में गवर्नर कौन है मध्य प्रदेश की? आनंदीबेन पटेल हैं, ठीक है। और नए मुख्यमंत्री बन गए हैं कमलनाथ।
तो जय किसान ऋण मुक्ति योजना नाम से पचास हज़ार करोड़ रुपए कृषि ऋण माफी योजना किसने शुरू की? एमपी गवर्नमेंट ने। चलिए, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें। इस वीडियो का टारगेट लाइक से आज का सत्तर हज़ार को, तो फटाफट वीडियो को लाइक कर जरूर करें। हमारा अगला क्वेश्चन है, अम्ब अंदौरा और दौलतपुर चौक के बीच नवनिर्मित ब्रॉड गेज रेलवे लाइन किस राज्य में स्थापित की गई है? तो की गई हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में ऊना जिले में अम्ब अंदौरा और दौलतपुर चौक के बीच नवनिर्मित ब्रॉड गेज रेलवे लाइन का उद्घाटन पंद्रह जनवरी को किया गया। और उन्होंने दोस्तों नई दिल्ली और अम्ब अंदौरा के बीच प्रतिदिन चलने वाली हिमाचल एक्सप्रेस को हरी झंडी भी दिखाई है, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों सोलह किलोमीटर की रेलवे लाइन के निर्माण के लिए लगभग तीन सौ पैंतीस करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं, जिसमें दस पुल शामिल है जिनमें लेवल क्रॉसिंग नहीं है, ठीक है। तो आपको याद रखना है, हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला है। गवर्नर है आचार्य देवव्रत और सीएम है हिमाचल प्रदेश के जयराम ठाकुर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। प्रथम एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय स्पोर्ट्स मीट दो हज़ार उन्नीस का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो किया गया हैदराबाद में, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों चौदह जनवरी को हैदराबाद में प्रथम एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय स्पोर्ट्स मीट दो हज़ार उन्नीस का उद्घाटन किया गया है, ठीक है। और राष्ट्रीय स्पोर्ट्स मीट्स दोस्तों चौदह से सोलह जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक आयोजित की जा रही है। और इस स्पोर्ट्स मीट्स का आयोजन आदिवासी कल्याण एवं आदिवासी शैक्षणिक संस्थान सोसाइटी कर रही है, ठीक है। तो याद रखिएगा, प्रथम एकलव्य मॉडल आवासीय स्पोर्ट्स आवासीय विद्यालय स्पोर्ट्स मीट दो हज़ार उन्नीस का उद्घाटन कहाँ किया गया? हैदराबाद। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हमारा। राजेश प्रभु का निधन पंद्रह जनवरी को हुआ, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? प्रसिद्ध पत्रकार थे दोस्तों वो, ठीक है। देखिए दोस्तों वयोवृद्ध पत्रकार का राजेंद्र प्रभु जी का पंद्रह जनवरी को निधन हो गया है। उन्होंने दोस्तों उन्नीस सौ बहत्तर में national union of journalist journalist के गठन का महत्वपूर्ण भूमिका उन्होंने निभाई थी, ठीक है। और उन्होंने पत्रकारों को उचित वेतन और लाभ सुनिश्चित करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। तो राजेंद्र प्रभु एक प्रसिद्ध पत्रकार थे, इनका निधन हो गया है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन सा शतरंज खिलाड़ी दुनिया का दूसरा सबसे कम उम्र का ग्रैंड मास्टर भारतीय बन गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। डी गुकेश, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों भारतीय खिलाड़ी हैं ये डी गुकेश, बारह वर्ष और सात महीने की उम्र में यह उपलब्धि हासिल करने वाले दुनिया के दूसरे सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। उन्होंने दोस्तों दिल्ली में चल रहे सत्रहवें दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय ओपन शतरंज टूर्नामेंट में अपना तीसरा और अंतिम ग्रैंड मास्टर मानक हासिल किया है। और गुकेश भारत उनसठवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे बात आती है कि पहले टॉप पर कौन है ये? दोस्तों यूक्रेन के सर्जेई कारजाकिन के पास सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर होने का रिकॉर्ड है, ठीक है। और दूसरे नंबर के बन गए हैं भारत के डी गुकेश। इनका क्या नाम है जो टॉप पर नंबर वन पर है? सर्जेई, ठीक है, सर्जेई कारजाकिन, ठीक है, कारजाकिन, तो ये आप याद रखिएगा, सर्जेई कारजाकिन यूक्रेन के हैं ये। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। इम्बेक्स 2018-19 नाम का दूसरा भारत म्यांमार द्विपक्षीय सेना अभ्यास कहाँ शुरू हुआ है? तो ये हरियाणा में हुआ है, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, 14 जनवरी को हरियाणा के चंडी मंदिर सैन्य स्टेशन में इम्बेक्स 2018-19 नाम का दूसरा भारत म्यांमार द्विपक्षीय सेना अभ्यास शुरू हुआ है। और इसका उद्देश्य क्या है? तो इस संयुक्त प्रशिक्षण का उद्देश्य दोस्तों संयुक्त राष्ट्र शांति अभियानों में भागीदारी के लिए म्यांमार प्रतिनिधिमंडल को प्रशिक्षित करना। और इसमें दोस्तों आपको बता दें कि अभ्यास में म्यांमार सेना के 15 अधिकारी और भारतीय सेना के 15 अधिकारियों की भागीदारी भी शामिल है, ठीक है। तो कहाँ पे हुआ है? इम्बेक्स दो अठारह उन्नीस म्यांमार भारत म्यांमार द्विपक्षीय सेना अभ्यास हरियाणा चंडी मंदिर सैन्य स्टेशन में। चलिए क्वेश्चन नंबर एट है, कौन खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सबसे अधिक स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी बन गए हैं? श्रीहरि नटराज, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, कर्नाटक के तैराक जो हैं श्रीहरि नटराज खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सबसे अधिक गोल्ड मेडल जीतने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। उन्होंने दोस्तों तैराकी स्पर्धाओं में 7 स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है, 7 गोल्ड मेडल। कर्नाटक के दोस्तों केपी लिथिक केपी लिखित ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स में तैराकी में 5 स्वर्ण पदक और एक कांस्य पदक जीता है। और ये वे दोनों दोस्तों इन खेलों में सबसे सफल स्वर्ण पदक विजेता, ठीक है, तो आप याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। विराज कुमार शर्मा का निधन 15 जनवरी 2019 को हुआ, वो किसके संस्थापक थे? असम गण परिषद के, ठीक है, ऑप्शन सी। तो आप याद रखिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि वह 1979 में ऑल असम स्टूडेंट यूनियन के नेतृत्व वाले असम आंदोलन के नेता थे, ठीक है, और वह संस्थापक थे दोस्तों असम गण परिषद के, जिसे 1985 में असम आंदोलन के नेताओं ने बनाया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस ऑस्कर वाइल्ड अवार्ड मिलेगा? ग्लेन क्लोज को मिलेगा, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों यूएस आयरलैंड अलायंस ने घोषणा की एक अनुभवी अभिनेत्री हैं ग्लेन क्लोज को 21 फरवरी को ऑस्कर वाइल्ड अवार्ड प्राप्त करेंगी और वह चौदहवें वार्षिक ऑस्कर अवार्ड वाइल्ड अवार्ड से पुरस्कार प्राप्त करेंगी, ठीक है। उन्होंने दोस्तों फिल्म द वाइफ के लिए मोशन पिक्चर ड्रामा में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का 2018 गोल्डन ग्लोब पुरस्कार भी जीता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने एग्जिम बैंक में कितने करोड़ रुपए के फंड इन्फ्यूजन को मंजूरी दी है? तो ये दोस्तों 500, ठीक है, 500 करोड़। ठीक है दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने export import bank of India, Exim bank का फुल फॉर्म क्या होता है? ई एक्स I am, ठीक, ई एक्स I am यानी export import bank of India में 500 करोड़ रुपए के फंड इन्फ्यूज़न को मंजूरी दी है, ठीक है। और दोस्तों एग्जिम बैंक के बारे में आपको बता दें, एग्जिम बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1982 में हुई थी, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। इसके वर्तमान में सीईओ कौन है एग्जिम बैंक के? डेविड रॉस्किन है, ठीक है, डेविड रॉस्किन।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ हमारा, मिंत्रा और जबंग के प्रमुख के रूप में किसे नामित किया गया है? अमर नगरम को, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों मिंत्रा के मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो हैं अनंत नारायणन ने चौदह जनवरी को अपने पास इस्तीफा दे दिया है। अब अमर नगरम को दोस्तों मिंत्रा और जबोंग के प्रमुख के रूप में नामित किया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पंद्रहवीं राजस्थान विधानसभा के स्पीकर के रूप में किसे चुना गया है? सीपी जोशी को, ठीक है, ऑप्शन सी। पूर्व केंद्रीय मंत्री सीपी जोशी को पंद्रहवीं राजस्थान विधानसभा के स्पीकर चुना गया है। उन्होंने स्पीकर गुलाब चंद कटारिया से पद संभाला, ठीक है, तो आपको याद रखना है। और वह पंद्रहवीं लोकसभा से भीलवाड़ा से सांसद सदस्य थे, ठीक है। देखिए दोस्तों उन्होंने 2009 से 13 तक केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग और पंचायती राज मंत्री के रूप में भी काम किया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किसने फ्रेंको जर्मन मानवाधिकार पुरस्कार जीता है? यू वेसेंग, ठीक है। देखिए दोस्तों चीनी वकील हैं ये, यू वेसेंग ने 14 जनवरी को फ्रेंको जर्मन मानवाधिकार पुरस्कार जीता है। और यू वेसेंग को शहर के दीर्घकालिक प्रदूषण के लिए बीजिंग सरकार पर मुकदमा करने के लिए जाना जाता है, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था, सामान्य श्रेणी में दस प्रतिशत आरक्षण प्रदान करने वाला, लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया भारत का? गुजरात, ठीक है, ऑप्शन डी राइट था, सभी स्टूडेंट राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल क्या है हमारा, पहली बार फिलिप कोटलर प्रेसिडेंशियल पुरस्कार किसे मिला है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका आंसर आप जरूर बताएंगे, यदि आपको पता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे। तो आपने कल की वीडियो देखी दोस्तों, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, जरूर देख लेना, नहीं देखी है तो। और दोस्तों आप डेली मॉर्निंग में समय निकाल करेन्ट अफेयर्स वीडियो जरूर देखा करें, हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ाई करते रहिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।